वन। तो चलिए आज हम एमसीक्यू प्रैक्टिस करने वाले हैं निमेटी हेलमिन्थीस पे, ठीक है। तो निमेटी हेलमिन्थीस से रिलेटेड हम कुछ एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। सबसे पहले मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देती हूँ। Myself neha saini, I am an educator on science learning academy. Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, आप सभी को क्वेश्चन दिख रहा है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है, निमेटी हेलमिन्थीस आर, निमेटी हेलमिन्थीस क्या होते हैं, ठीक है। ए बी सी डी चार ऑप्शंस उसमें दिए गए हैं। इसमें से चार ऑप्शन में से आपको कोई भी एक ऑप्शन जो है वो चूज करना है, या जो भी आपको सही लग रहा है चारों में से वो आपको चूज़ करना है, ठीक है। कुछ कुछ टाइम मैं आपको दूंगी आंसर करने के लिए, तो उसी हिसाब से आपको ऑप्शन जो है वो चूज़ करने हैं। तो पहला है कि निमेटी हेलमिन्थीस आर, निमेटी हेलमिन्थीस क्या होते हैं। ए है बॉडी इलोंगेटेड होती है, अनसेगमेंटेड होती है। बी ऑप्शन है ये ट्रिप्लोब्लास्टिक और बायलेटरल सिमेट्री के होते हैं। सी ऑप्शन है कि ये सूडोसिलोमेट्स होते हैं। डी है ऑल दी अबो। अब इन चारों में से जो भी आपको सही लग रहा है वो आप इसमें ऑप्शन मुझे बता सकते हैं, ठीक है, कि निमेटी हेलमिन्थीस क्या है। अगर आपको ए सही लग रहा है तो ए ऑप्शन बोलना है आपको, बी है तो बी, सी है तो सी, एंड देन डी है तो डी, ठीक है। और अपने पास एक छोटी सी कॉपी या कोई एक पेज रखें जिसमें आप अपने आंसर्स को लिखते रहें और मैच करते रहें कि आपका जो आंसर है जो मैं बताऊंगी वो सही है या गलत है, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे आपका, अ, जो कॉन्फिडेंस है वो भी इंक्रीज़ होगा, आपको ये भी पता चलेगा कि आपने कौन सा क्वेश्चन सही किया है, कौन सा गलत किया है, ओके। और आपको अपने लेवल भी पता चल जाएगा कि आप अभी कहाँ पर, अ, अपनी, अ, क्या बोलते हैं कि अपने आप को आप कहाँ पर देख रहे हैं इस टाइम पे, ठीक है। आपने कितना पढ़ा है और आपको कितना याद है, ये चीज़ भी आपको पता चल जाएगी। Very good Meenakshi, option number fourth is correct. देखो निमेटी हेलमिन्थीस क्या होते हैं। निमेटी हेलमिन्थीस आपके थ्रेड लाइक वॉर्म्स होते हैं जिनकी बॉडी इलोंगेटेड होती है, अनसेगमेंटेड होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, बायलेटरल सिमेट्री होती है और सबसे मेन बात इनके अंदर सूडोसिलोमेट्स पाई जाती है, ठीक है। तो ऑल दी अबो ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ascaris lumbricoides is a worm of class Nematoda of the phylum. यानी कि जो एस्केरिस लुब्रिकॉइड है वो जो वॉर्म है क्लास निमेटोडा से बिलोंग करता है, तो ये कौन से फाइलम से बिलोंग करता है, कौन से फाइलम से एस्केरिस लुब्रिकॉइड जो कि एक कृमि है निमेटोडा क्ला-, निमेटोडा क्लास से बिलोंग करता है, लेकिन कौन से फाइलम से आपका एस्केरिस बिलोंग करता है ये पूछा गया है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है प्लेटीहेलमिन्थीस, बी है एनेलिडा, सी है आर्थ्रोपोडा और डी है एस्केलेमेन, एस्केलेमिन्थीस।
जल्दी से आंसर कीजिए। यस, गुड मीनाक्षी, एस्केलेमेंथीस। ठीक है, ये क्या है आपके निमेटी हेलमिन्थीस या एस्केलेमेंथीस इन्हें हम बोलते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। So body cavity of Ascaris is, जो बॉडी कैविटी होती है एस्केरिस की वो किस तरह की होती है? ए हीमोसील, बी सिलोम की, सी सूडोसील की या फिर डी पैरासील की। किस तरह की बॉडी होती है एस्केरिस की? Body cavity of Ascaris is haemocoel, coelom, pseudocoelom या पैरासील। किस तरह की बॉडी कैविटी होती है? अभी हमने निमेटी हेलमिन्थीस के कैरेक्टरिस्टिक्स में अभी देखा था कि इनके पास क्या प्रेजेंट होती है, सूडोसिलोम प्रेजेंट होती है। ठीक है, तो इनकी जो बॉडी कैविटी है वो क्या होती है, सूडोसिलोमेटिक होती है। तो option number C is correct. Okay, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। These is not a hermaphrodite animal, इनमें से कौन सा उभयलिंगी जानवर नहीं है? ए है अर्थवॉर्म, बी टैपवॉर्म, सी एस्केरिस, डी हाइड्रा। इनमें से कौन सा हर्मेफ्रोडाइट एनिमल नहीं है, ये आपको बताना है। चार ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, अर्थवॉर्म, टेपवॉर्म, एस्केरिस या हाइड्रा। हर्मेफ्रोडाइट का मतलब क्या होता है कि मेल एंड फीमेल ऑर्गन एक ही, अ, आपके सेगमेंट में या एक ही पार्ट के अंदर या एक ही आपके एनिमल के अंदर दोनों ऑर्गन्स जो हैं वो प्रेजेंट हैं। ठीक है, मेल और फीमेल ऑर्गन्स। तो किसके अंदर ये नहीं होते हैं ये आपको बताना है। ऑप्शंस को ध्यान से देखिए, आंसर आपको इजीली मिल जाएगा। जल्दी से आंसर कीजिए। बहुत इजी क्वेश्चन है ये तो, बहुत ज़्यादा इजी था। ठीक है, ये देखिए, जब आप एस्केरिस या निमेटी हेलमिन्थीस को पढ़ते हैं, ठीक है, एक तो आपको इस तरह से दिखेगा, एक आपको इस तरह से स्ट्रक्चर दिखेगी। तो मेल और फीमेल दोनों क्या हैं, अलग अलग हैं, ठीक है। ये मेल है और ये फीमेल है। तो मेल और फीमेल जब दोनों ऑर्गन्स अलग हैं तो एस्केरिस क्या होगा, एस्केरिस हर्मेफ्रोडाइट होगा ही नहीं। ये क्या होगा, इनके जो सेक्सेस हैं ये सेपरेट हैं, ठीक है। तो इनके सेक्सेस क्या होते हैं, सेपरेट होते हैं। So option number C is correct, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर सी, एस्केरिस जो है वो एक हर्मेफ्रोडाइट नहीं है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which type of Ascaris egg cause infection, किस तरह का एस्केरिस का अंडा इन्फेक्शन या संक्रमण को कोज करता है? ऑप्शन नंबर ए है फर्टिलिटी एग, बी है फर्टिलाइज्ड एग, सी है अनफर्टिलाइज्ड एग, डी है नन ऑफ दीज। एस्केरिस जब इन्फेक्शन कोज करता है तो उसमें उसका कौन सा एग जो है वो इन्फेक्शन कोज करता है? Fertility egg, fertilised egg, unfertilised egg या फिर none of these. Yes, good good Meenakshi, fertilised egg, ठीक है। So option number B is correct कि फर्टिलाइज्ड एग जो होते हैं वही इन्फेक्शन को आगे कैरी ऑन करते हैं, क्योंकि अनफर्टिलाइज्ड जो है वो बायोलॉजिकली अनडेवलप रहते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिलेरिया इज कोज्ड बाय, जो फिलेरिया है वो किसके कारण होती है? टेपवर्म, लीवर फ्लूक, प्रोटोजोन या फिर nematode. Filaria is caused by, किसके कारण होती है filaria? Yes, option number D is correct, ठीक है। जो फिलेरिया है वो एक निमेटोड के कारण होती है, उसका नाम होता है वुचेरिया। बेसिकली ये जो वुचेरिया है ये एलिफेंटिसिस कोज करता है, यानी कि जो लिम्फेटिक सिस्टम होता है वो एक हाथी के पैर जैसा हो जाता है इस तरह से, यानी कि नीचे की जो बॉडी है वो बिल्कुल हाथी के पैर के जैसी हो जाती है। तो ये किसके कारण होती है? जो फिलेरिया है वो एक निमेटोड के कारण होती है जिसका नाम है वुचेरिया। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अवॉइड इन्फेक्शन बाय एस्केरिस, अगर आपको इन्फेक्शन से बचना है एस्केरिस के तो आपको क्या करना चाहिए, उससे बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए है विदाउट वॉशिंग हैंड, यानी कि बिना हाथ धोए। बी है कि सिर्फ सब्जियों को धोना चाहिए, वॉश ओनली वेजिटेबल्स। सी है मेंटेन गुड हाइजीन, कि आपको अच्छी हाइजीन मेंटेन करके रखनी है। डी है ऑल ऑफ दीज।
बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, बिना पढ़े भी आप इसका आंसर कर सकते हो। ओके, आशा जी बोल रही है ऑप्शन नंबर ए कि बिना हाथ को धोए हम क्या कर सकते हैं, एस्केरिस से बच सकते हैं। गुड। और कोई आंसर करना चाहेगा? यस, मीनाक्षी ने बिल्कुल सही आंसर किया है कि अगर हम गुड हाइजीन को मेंटेन करेंगे तो हम एस्केरिस के इन्फेक्शन से बच सकते हैं। ठीक है, बिना हाथ धोए कैसे बच पाओगे आप? अगर आप हाथ ही नहीं धो रहे हो, अपने आपको हाइजीन ही नहीं रख रहे हो, तो एस्केरिस से होने वाली डिजीज़ तो बहुत ईजिली हो जाएगी आपको। ठीक है, so option number C is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of these hatch out from the egg of Ascaris, यानी कि इनमें से कौन सा जब एग है जो एस्केरिस का, जब वो हैच आउट करता है, ठीक है, अंडे से बाहर निकलता है, तो वो किस फॉर्म में निकलता है? करकेरिया, हेक्सांथ, रेब्डिफॉर्म लार्वा या फिर किसी में भी नहीं। चार ऑप्शन दिए गए हैं, option A B C D, cercaria, hexanth, rhabditiform larva या D none of these. Good Asha, option number C is correct, rhabditiform larva. ठीक है, रेब्डिफॉर्म लार्वा की फॉर्म में क्या होता है, ये हैच आउट करता है एग से। So option number C is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has no alternate host, यानी कि किसमें से अल्टरनेट होस्ट नहीं है। फर्स्ट टेपवॉर्म, क्या टेपवॉर्म का एक अल्टरनेट होस्ट होता है या नहीं होता है? ठीक है, आपसे क्या पूछा गया है क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, नो पूछा गया है, इसके हिसाब से आपको आंसर करना है कि किसका अल्टरनेट होस्ट नहीं होता है। बी है एस्केरिस, सी है प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, डी है फेसिकोला हेपेटिका। इसमें से किसका अल्टरनेट होस्ट नहीं होता है? अल्टरनेट होस्ट का मतलब है कि दूसरा होस्ट नहीं होता है, कि अगर इसमें इन्फेक्शन नहीं कोज किया तो उसमें कर देगा। डिफरेंट होस्ट, कि एक मनुष्य है तो एक जानवर है। Good Meenakshi, option number B is correct कि जो एस्केरिस है वो सिर्फ और सिर्फ किस में होता है, ह्यूमंस के अंदर होता है, ह्यूमंस के इंटेस्टाइन में होता है। तो इसका कोई भी अल्टरनेट होस्ट नहीं है, यानी कि ह्यूमन टू ह्यूमन ये क्या हो सकती है, ये जो एस्केरिस से होने वाली डिजीज़ है एस्केरिसिस, वो सिर्फ ह्यूमन टू ह्यूमन ही हो सकती है। So option number B is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन Nematehelminthes A B C D, चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं कि निमेटी हेलमिन्थीज में सर्कुलेटरी सिस्टम अब्सेंट होता है, नर्वस सिस्टम पुअरली डेवलप होता है, सी है एक्सक्रीटरी सिस्टम कंसिस्ट प्रोटोनेफ्रिडिया, या डी ऑल दी अबो। क्या ये सारे पॉइंट सही हैं या इनमें से कोई एक पॉइंट सही है, ये आपको बताना है। निमेटी हेलमिन्थीज के अंदर क्या-क्या चीज़ होती हैं, क्या नहीं होती है, उस हिसाब से आप ऑप्शंस को देखिए और अपना आंसर बताइए। क्या उनके अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम अब्सेंट होता है? यस, उनके अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम जो है अब्सेंट होता है। नर्वस सिस्टम भी पुअरली डेवलप्ड होता है और एक्सक्रीटरी सिस्टम प्रोटोनेफ्रिडिया को कंसिस्ट करता है, ठीक है। और डी यानी कि ऑल दी अबो, यानी कि जितने भी पॉइंट्स हैं ऊपर के तीनों पॉइंट्स बिल्कुल सही हैं। So option number D is correct. अपने पास एक छोटी सी कॉपी या एक पेज रख सकते हैं, उसमें आप अपने आंसर्स को लिखिए और जो भी आपके आंसर सही हो रहे हैं उनमें अपने आप को वन वन मार्क्स दीजिए। टोटल ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, जो टेस्ट आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स का है। बड़ी ईमानदारी से आपको ये करना है और आप सभी को अपने मार्क्स भी मुझे भेजने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्केरिस कॉमनली नोन एज। एस्केरिस को हम किस नाम से जानते हैं? बुक वॉर्म यानी कि किताबी कीड़ा, हुक वॉर्म, सी है राउंड वॉर्म, डी है फिलियर वॉर्म। किस नाम से जानते हैं हम एस्केरिस को? सभी ने बारिश में भी देखा होगा। यस, राउंड वॉर्म के नाम से। So option number C is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेस्पिरेशन ऑफ एस्केरिस इज। जो रेस्पिरेशन होता है एस्केरिस का वो किस तरीके का होता है? क्यूटेनियस, एरोबिक, एनारोबिक या both B and C. Ascaris का जो रेस्पिरेशन होता है वो किस तरीके का होता है? Cutaneous, aerobic, anaerobic, both B and C. Yes, जो रेस्पिरेशन होता है एस्केरिस का, इसमें ये पॉइंट आप नोट कीजिए कि वो क्या होता है, एनारोबिक होता है। क्यों होता है एनारोबिक? क्योंकि जो एस्केरिस है उसके पास तो रेस्पिरेशन सिस्टम होता ही नहीं है, ठीक है। और दूसरी चीज़ वो कहाँ पे रहता है? इंटेस्टाइन, ह्यूमन की इंटेस्टाइन के अंदर रहता है, तो उसे वहाँ पे ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, वो एनारोबिकली वहाँ पे ग्रो करता है, ठीक है। So option number C is correct, anaerobically. Good Meenakshi. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in Nematehelminthes sense organ are. Nematehelminthes के अंदर सेंस ऑर्गन होते हैं, कौन कौन से सेंस ऑर्गन होते हैं आपके निमेटी हेलमिन्थीज के अंदर? ए है एम्फिड, बी है प्लाज्मिड, सी है फाज्मिड, डी है बोथ ए एंड सी। बहुत इजी क्वेश्चन है।
निमेटी हेलमिन्थीज के अंदर कौन कौन से सेंस ऑर्गन्स होते हैं? एम्फिड, प्लाज्मिड, फाज्मिड या फिर एम्फिड एंड फाज्मिड। ओके, एक आंसर आया हमारे पास फाज्मिड। चलिए अभी तक हमारे पास एक आंसर आया हमारे पास डी, यानी कि कोई कह रहा है ऑप्शन नंबर सी सही है, कोई कह रहा है डी सही है। So correct answer is option number D, क्योंकि निमेटी हेलमिन्थीज के जब हम करेक्टरिस्टिक्स पढ़ते हैं उसमें लिखा हुआ है, क्लियरली मेंशन है कि सेंस ऑर्गन जो होते हैं एक निमेटी हेलमिन्थीज के अंदर वो एम्फिड एंड फाज्मिड की फॉर्म में होते हैं और इन्हीं के बेसिस पे आपका क्लासिफिकेशन भी किया गया है निमेटी हेलमिन्थीज का। ठीक है, तो option number D is correct, option number A and C both are correct कि एम्फिड एंड फाज्मिड जो होते हैं वो सेंस ऑर्गन्स हैं निमेटी हेलमिन्थीज के अंदर। जिनका आंसर गलत हुआ है वो वहाँ पे कट का निशान लगाएँगे, यानी कि वहाँ पे उनको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा, और जिनका सही है वो अपने आप को वन मार्क दे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Cuticle in Ascaris is an adaptation for, यानी कि जो एस्केरिस के अंदर क्यूटिकल प्रेजेंट होती है वो एडेप्टेशन है, किसका एडेप्टेशन है? पैरासिटिज्म का, ग्रोथ का, रिप्रोडक्शन का या फिर लोकोमोशन का, किसका एडेप्टेशन है? हमारे बीएससी के सिलेबस में भी है इससे रिलेटेड टॉपिक, जो कि एग्जाम्स में भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। Yes, good Meenakshi, option number A is correct, parasitism. ठीक है, पैरासिटिज्म क्या होता है? क्यूटिकल इन एस्केरिस, वो उसका एडेप्टेशन है। जैसे कि आप सभी ने अपने सिलेबस में भी देखा होगा पैरासिटिक एडेप्टेशन इन एस्केरिस, इस तरह इससे क्वेश्चन आता है पूरा एक। ठीक है, तो पैरासिटिक एडेप्टेशन से ये क्वेश्चन बनाया गया है कि उसके अंदर जो क्यूटिकल है वो क्या काम करती है। इसकी जो क्यूटिकल होती है बहुत ज़्यादा थिक होती है, टफ होती है और रेजिस्टेंट होती है।
यानी कि बहुत मोटी लेयर होती है जो उसे बचाती है digestive juice of host intestine, यानी कि जो होस्ट है, ह्यूमन है, उस जिसकी इंटेस्टाइन के अंदर ये रह रहा है, उसके डाइजेस्टिव जूस से कौन बचाता है इसको? क्यूटिकल बचाती है। ठीक है, अगर ये क्यूटिकल लेयर नहीं होगी तो ये ग्रो नहीं कर पाएगा, ये वहीं पे डाइजेस्टिव जूस से मर जाएगा। ठीक है, तो उसे बचाने का काम कौन करती है? क्यूटिकल करती है। तो ये एक पैरासिटिक एडेप्टेशन है किसके अंदर? एस्केरिस के अंदर। Okay, so option number A is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the process of morphological differentiating male and female sexes is known as, यानी कि जो मॉर्फोलॉजी में डिफ्रेंशिएट होते हैं मेल और फीमेल सेक्सेस, उनको हम क्या कहते हैं? सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म, पॉलीमॉर्फिज्म, वेरिएशन या none of the above. Morpho, morphology में जो मेल और फीमेल ऑर्गन्स जो हैं या मेल और फीमेल सेक्सेस जो हैं जो कि सेपरेट हैं, उनको क्या कहा जाता है? Yes, option number A is correct, sexual dimorphism. ठीक है, सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म क्या है कि जो मेल है और फीमेल है दोनों क्या है, मॉर्फोलॉजिकली डिफरेंट हैं। ओके, सो इसका आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ascaris lumbricoid is found living in the intestine of. जो एस्केरिस है, एस्केरिस लुब्रिकोइड है, वो पाया गया है इंटेस्टाइन ऑफ, किसकी इंटेस्टाइन में मिलता है वो? पिग यानी कि सुअर की, होमोसेपियन आप सभी को पता होगा किसको कहते हैं, मंकी यानी कि बंदर, डी यानी कि गोट एंड शिप। किसके इंटेस्टाइन में आपको एस्केरिस लुब्रिकोइड देखने के लिए मिलता है? हाँ जी बच्चों, जल्दी से आंसर करो, किसकी इंटेस्टाइन में देखने के लिए मिलता है? गुड, होमोसेपियन, वेरी नाइस। ठीक है, होमोसेपियन यानी कि ह्यूमंस। यही इस क्वेश्चन की खासियत थी कि उसमें डायरेक्ट ह्यूमंस ना दे करके होमोसेपियन दिया गया है। ओके, तो होमोसेपियन आपको सिर्फ आपका माइंड जो है उसको थोड़ा सा घुमाने के लिए दिया गया है। जिन बच्चों को होमोसेपियन नहीं पता होगा वो कुछ भी लगाएँगे। ठीक है, होमोसेपियन यानी कि ह्यूमंस, तो ह्यूमंस की इंटेस्टाइन में एस्केरिस लुब्रिकोइड जो है वो रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in Ascaris the period of incubation outside the human body is, यानी कि एस्केरिस के अंदर जो इंक्यूबेशन का पीरियड होता है ह्यूमन बॉडी के बाहर वो कितना रहता है? मोर देन थर्टी डेज यानी कि तीस दिन से ज़्यादा। बी ऑप्शन है पंद्रह से तीस दिन, सी ऑप्शन है आठ से चौदह दिन, डी है चार से आठ दिन।
क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और आंसर कीजिए जल्दी से। Yes, option number B is correct, 15 to 30 days. देखो जो एस्केरिस के अंदर जो इंक्यूबेशन का पीरियड होता है वो 18 दिन का होता है, यानी कि बाहर ह्यूमन की बॉडी से बाहर निकलने के बाद 18 डेज का होता है। ठीक है, तो 18 तो आपको इसमें कहीं नहीं दिख रहा है, लेकिन ऑप्शन नंबर बी में देखिए 15 से 30 दिन, यानी कि इसके बीच में आपको 18 मिल ही जाएगा। ठीक है, तो 18 दिन आपको कहाँ मिल रहे हैं? ऑप्शन नंबर बी में मिल रहे हैं। 15 से 30 दिन का जो होता है इंक्यूबेशन पीरियड होता है एस्केरिस का ह्यूमन बॉडी के बाहर। Okay, so option number B is correct. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, Trichuris trichiura is commonly known as. ठीक है, यानी कि ट्राइकोरिस को हम किस नाम से जानते हैं? वुचेरिया, एंटेरोबिलस, विपवॉर्म, ड्रैकोनोकोलस। ठीक है, ट्राइकोरिस को हम किस नाम से जानते हैं? बताइए आंसर। ट्राइकोरिस को हम किस नाम से जानते हैं? Yes, option number C is correct, whipworm. ठीक है, किसके नाम से जानते हैं? विपवॉर्म के नाम से जानते हैं, ये इसका कॉमन नेम है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the exterior of Ascaris is covered by, यानी कि जो बाहर की त्वचा होती है एस्केरिस की वो किससे कवर्ड होती है? पेलिकल, एपिडर्मिस, स्क्लेराइट या क्यूटिकल।
अभी हमने इस क्वेश्चन को डिस्कस भी किया था, इससे रिलेटेड ही क्वेश्चन था। एस्केरिस की बाहरी सरफेस किससे कवर होती है? यस, गुड, ठीक है, क्यूटिकल से। क्यूटिकल से क्या होती है? एस्केरिस की बाहरी जो बॉडी है वो कवर होती है। और एस्केरिस की बॉडी क्या होती है? सिलेंड्रिकल होती है और आपके सिलेंड्रिकल होती है, टेपरिंग एंड्स उसके अंदर पाए जाते हैं एंटीरियर और पोस्टीरियर पे, और उसकी जो बाहर की बॉडी है वो कवर होती है थिक एंड इलास्टिक क्यूटिकल से। ठीक है, so option number B D is correct, option number D is correct है, क्यूटिकल इसका आंसर है। Good and well done Meenakshi. चलिए नेक्स्ट है, this has no alternate host. इनमें से किसका अल्टरनेट होस्ट नहीं है? Plasmodium vivax, tapeworm, Fasciola hepatica या फिर एस्केरिस लुब्रिकॉइड। इसमें से किसका अल्टरनेट होस्ट नहीं है? Plasmodium vivax, tapeworm, Fasciola hepatica या फिर Ascaris lumbricoides. Yes, option number D is correct. Ascaris जो है वो सिर्फ और सिर्फ आप ह्यूमंस के इंटेस्टाइन में देखने के लिए मिलता है, वहीं पे ग्रो करता है, वहीं पे इन्फेक्शन करता है। ठीक है, so option number D is correct. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिन वॉर्म कॉमनली कॉल्ड, यानी कि पिन वॉर्म किसे कहा जाता है? ट्राइकोरिस, एंटेरोबियस, एस्केरिस या एंसाइलोस्टोमा। पिन वॉर्म किसे कहा जाता है? ये भी एक कॉमन नेम है। यहाँ से जितने भी कॉमन नेम के आपको क्वेश्चंस दिख रहे हैं वो आप अपनी कॉपी में भी नोट कर सकते हैं, जिससे इस तरह के क्वेश्चन जो हैं बहुत डायरेक्टली क्वेश्चंस आते हैं, सिर्फ आपको अगर नाम पता होगा उसका तभी आप उसका आंसर कर पाएंगे। ठीक है, तो कॉमन नेम से भी आपके एमसीक्यूज आ जाते हैं। तो इन जो भी जितने भी आपको यहाँ पे कॉमन नेम से रिलेटेड क्वेश्चंस दिखे हैं उनको आप एक लाइन में नोट डाउन भी कर सकते हैं कि पिन वोम डैश लगा करके जिसका भी वो है उसका नाम लिख दीजिए। ठीक है, तो किसका होता है? Okay, so option number B is correct. इसका जो आंसर है वो बी है, एंटेरोबाइस। ठीक है, एंटेरोबाइस वर्मिकुलरिस जो है उसको हम पिन वॉर्म के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर बी ये रहा, एंटेरोबाइस वर्मी सॉरी वेरी वेरीमिकुलस है इसका नाम।
V E R I M I C U L A R I S. ठीक है, इसको हम किसके नाम से जानते हैं? पिन वॉर्म के नाम से जानते हैं। पिन की तरह होता है ये। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the infected stage of Ascaris is. Infected stage कौन सी होती है एस्केरिस की? Egg, fourth juvenile, second juvenile या फिर एडल्ट फॉर्म इटसेल्फ। एस्केरिस कब इन्फेक्शन करता है? अंडे के थ्रू, ये जब वो अंडे वाली स्टेज में होता है तब, या फिर जब वो फोर्थ स्टेज में पहुँच जाता है अपनी, या जब वो सेकंड स्टेज में पहुँच जाता है, या फिर एडल्ट फॉर्म के थ्रू खुद से। ये इटसेल्फ है, आई एफ नहीं आई टी है, या खुद से जब वो प्रौढ़ अवस्था में पहुँच जाता है तब। नहीं, इसका आंसर एग नहीं है बेटा जी, इसका आंसर है सेकंड जुवेनाइल। जब वो सेकंड स्टेज में होता है तब वो इन्फेक्शन कोज करता है। किस तरह से? जब एक ह्यूमन के अंदर वो ग्रो कर रहा है, ठीक है, तो ह्यूमन के फीसिस के थ्रू वो बाहर निकलेगा, तो बाहर निकलने के बाद वो कौन सी स्टेज हो गई उसकी? सेकंड स्टेज हो गई है। अब वो क्या करेगा, जब वो बाहर निकलेगा, जब उसको कोई पर्सन जो कि, अ, कोई भी ऐसा फूड या कोई भी ऐसी वेजिटेबल खा लेगा जिससे वो कंटामिनेटेड है, तो वो उसके जा-, अंदर जा कर के क्या करेगा, ग्रो करेगा। ठीक है, फर्स्ट स्टेज में उसने इन्फेक्शन नहीं कॉज किया, इन्फेक्शन कौन सी स्टेज में किया, सेकंड स्टेज में, एक ह्यूमन से निकलने के बाद। So second juvenile, option number C is correct. ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, which is known as coelom derived from blastocoel. किसको हम सिलोम के नाम, कौन सी ऐसी सिलोम है जो कि ब्लास्टोसिलोम से ड्राइव होती है और उसको हम क्या कहते हैं? ब्लास्टोसील या ब्लास्टोसिलोम से ड्राइव्ड होती है। एंटेरोसील, हीमोसील, सूडोसील या schizocoel. Yes, good Asha, option number C is correct, pseudocoel. देखो, जब भी कोई भी सिलोम, ठीक है, अगर ये ट्रू सिलोम है, अगर ये ट्रू सिलोम है तो हमेशा जो ट्रू सिलोम हो, होती है, जो वास्तविक सिलोम होती है, वो मीजोडर्मल लाइन से ड्राइव होती है। ठीक है, हमारे अंदर तीन जर्म लेयर्स होती है, तो जो मीजोडर्मल है उसके थ्रू क्या होती है, सिलोम का फॉर्मेशन होता है, उससे वो ड्राइव होती है। लेकिन जब कोई सिलोम ब्लास्टोसील से ड्राइव हो रही है तो वो क्या होगी, वो झूठी सिलोम होगी। ठीक है, तो वो क्या है आपकी सूडोसिलोम या सूडोसील के नाम से जानी जाती है। So option number C is correct.
चलिए नेक्स्ट है, this is the basis on which female Ascaris can be identify. कौन सा आधार है जिसके थ्रू हम पता लगा सकते हैं एस्केरिस फीमेल को? ए है two spicules found on posterior end, यानी कि उसके पोस्टीरियर यानी कि पिछले भाग पे दो स्पिक्यूल्स प्रेजेंट है, या फिर पोस्ट एनाल और प्री एनाल पेपिली प्रेजेंट होते हैं, या इसका जो पिछला भाग है वो सीधा होता है, या फिर कॉमन क्लोइकल एपर्चर इसके अंदर पाया जाता है। किस बेस पे हम फीमेल एस्केरिस को आइडेंटिफाई करते हैं? मेल एंड फीमेल एस्केरिस का डायग्राम याद कीजिए, इजीली आपको आंसर मिल जाएगा। किस बेस पे करते हो? यस, स्ट्रेट पोस्टीरियर एंड। ठीक है, अभी मैंने डायग्राम भी बनाया था। तो जो आपका फीमेल एस्केरिस है वो इस तरह से बेचारी बिल्कुल सीधी होती है, ठीक है। और जो मेल एस्केरिस है वो क्या होता है, लास्ट में थोड़ा घुमावदार होता है। और मेल एस्केरिस के अंदर ही आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, क्लोइकल ओपनिंग देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, क्लोइकल ओपनिंग, जिसके थ्रू क्या होता है, स्पर्म जो है वो मूव करता है, ठीक है। और ये आपकी फीमेल है। तो फीमेल क्या होती है, मेल और फीमेल में क्या मेन डिफरेंस है, यहाँ पे देखो, ये क्या बिल्कुल स्ट्रेट है और ये क्या है, थोड़ा जो पोस्टीरियर एंड है इसका मुड़ा हुआ होता है। तो इसके बेसिस पे भी हम क्या करते हैं, दोनों को डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं, ठीक है। So option number C is correct. चलिए लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है ये। First moulting of rhabditiform larva occur at, यानी कि पहली मोल्टिंग जो होती है रेब्डिफॉर्म लार्वा की वो कहाँ पर होती है? इंटेस्टाइन के अंदर, कंटेमिनेटेड सॉइल के अंदर, लंग्स के अंदर या फिर लीवर के अंदर। लास्ट क्वेश्चन है, ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है ये। पहली मोल्टिंग रेब्डिफॉर्म लार्वा की कहाँ पर होती है? इंटेस्टाइन, कंटेमिनेटेड सॉइल, लंग्स या फिर लीवर। लाइफ साइकिल को याद कीजिए। Yes, good Meenakshi, option number B is correct. जो सॉइल है उसके अंदर पहली मोल्टिंग होती है, ठीक है, और फिर उसके बाद आपके इंटेस्टाइन में मोल्टिंग होती है, देन लंग्स में जा कर के वो क्या करता है, ट्वाइस मोल्टिंग करता है, और फिर हमारे फेरिंग्स में पहुंच के डायरेक्ट फूड पाइप के थ्रू हमारे स्टमक में एंड देन इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है, ठीक है, उसके थ्रू इन्फेक्शन होता है।
सो पहली मोल्टिंग कहाँ हुई? कंटेमिनेटेड सॉइल में, यानी कि जब वो सॉइल के कांटेक्ट में आएगा तो वहाँ पे वो मोल्ट करता है, क्योंकि सो-, सॉइल यानी कि एक्सटर्नल इन्वायरमेंट जो होता है वो थोड़ा गर्म, थोड़ा मॉइस्चर होगा उसके अंदर, थोड़ी छाया होगी, थोड़ा पानी होगा, तो उसके थ्रू क्या होगी, इसको एक बेनिफिशियल कंडीशन मिल गई या फेवरेबल कंडीशन मिल गई जिसमें वो ग्रो करता है। Okay, so option number B is correct. तो चलिए आप सभी ने उम्मीद करती हूँ इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ा होगा और ईमानदारी से अपने आंसर्स भी दिए होंगे। ठीक है, आप सभी यहीं पे कमेंट में अपने मार्क्स जो है मुझे सेंड कर सकते हैं, जिससे मुझे पता लग जाए कि आप लोगों ने कितनी ईमानदारी से एग्ज़ाम अपना दिया है आज का। ठीक है, और लाइक इट, अगर आप सभी को ये क्वेश्चन जो है वो अच्छे लगे हैं, मज़ा आया है, तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye everyone, thanks for joining. मिलते हैं अब नेक्स्ट सेशन में।